हेलो स्टूडेंट्स, आज इस video में हम 4489 का square root find करेंगे long division method से। तो long division method से हम जो बिग नंबर्स रहते हैं उनका square root easily find कर सकते हैं। Long division method के हम के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर इस तरह से एक लैडर बनाते हैं जिसमें हम नंबर लिखते हैं 4489। इस नंबर का हमें square root find करना है। Square root find करने के लिए अगर हम यहाँ पर साइड में या रफ वर्क में स्क्वायर लिख लेंगे हर नंबर का तो हमारे लिए इजी हो जाएगा। वन स्क्वायर होता है वन, टू स्क्वायर होता है फोर और बाकी के नंबर्स के हम जैसे यूज़ होंगे वैसे लिखते जाएंगे। Long division से square root find करने के लिए सबसे पहला स्टेप होता है नंबर्स को पेयर्स में करना। राइट हैंड साइड से नंबर्स के पेयर बनाते हैं। दो नंबर्स ले लेंगे, ये दोनों नंबर्स हमेशा एक साथ लेंगे हम। इसके बाद यहाँ पर फोर और फोर एक और पेयर हो जाएगा। तो ये क्योंकि फोर डिजिट नंबर है तो इसमें दो पेयर बन गए हैं, फोर फोर और एट नाइन। अब हम पहले फर्स्ट पेयर को देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड से जो है फोर्टी फोर। तो हमारा फर्स्ट स्टेप रहेगा फोर्टी फोर को हमें डिवाइड करना है। यहाँ पर डिवाइड करने के लिए हम नॉर्मल नंबर्स का यूज़ नहीं करते हैं, हम यहाँ पर स्क्वायर नंबर लेंगे। जैसे यहाँ पर टू का स्क्वायर है फोर, तो हम टू लेंगे तो यहाँ पर फोर लिखेंगे। ऐसे ही हमें यहाँ पर फोर्टी फोर चाहिए तो फोर्टी फोर से जस्ट छोटा स्क्वायर हम फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर थर्टी सिक्स और फोर्टी नाइन इन दोनों के बीच में आ रहा है फोर्टी फोर। तो फोर्टी नाइन क्योंकि फोर्टी फोर से बड़ा है तो हम फोर्टी नाइन नहीं लेंगे और हम थर्टी सिक्स लेंगे। तो सिक्स यहाँ पर हम लिखेंगे, सिक्स से हम इसे डिवाइड करेंगे, ये हो जाएगा सिक्स। तो सिक्स टाइम सिक्स थर्टी सिक्स यहाँ लिखेंगे और सिक्स टाइम सिक्स होता है थर्टी सिक्स, तो सिक्स यहाँ पर भी लिखेंगे क्वोशिएंट में। और क्योंकि हम सिक्स एक स्क्वायर नंबर ले रहे हैं तो सिक्स इसके जस्ट नीचे भी हम सिक्स लिखेंगे प्लस सिक्स। ये हमारा long division में बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि जिस नंबर से भी हम डिवाइड कर रहे हैं उसके यहाँ पर क्वोशिएंट में भी वही नंबर लिखते हैं और उसके जस्ट नीचे ऐड करने के लिए जो नेक्स्ट हमारा जो नंबर रहेगा जिससे हमें डिवाइड करना है वो सेम नंबर को ऐड करने के बाद मिलता है। तो यहाँ पर सिक्स प्लस सिक्स हो जाएगा ट्वेल्व। अब इसके बाद यहाँ पे दोनों नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर्टी फोर माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा यहाँ पर फोर्टीन माइनस सिक्स एट और थ्री माइनस थ्री ज़ीरो। अब नेक्स्ट स्टेप रहेगा जो हमारा नेक्स्ट पेयर है, जैसे यहाँ पर एट्टी नाइन है, उसको हम नीचे करेंगे, ड्रॉप डाउन करेंगे। और इसे यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि हम दोनों नंबर्स को साथ में ड्रॉप डाउन करेंगे। तो ये हो जाएगा 889। अब हमें 889 को डिवाइड करना है और डिवाइड करने वाला जो नंबर है वो हमारा ऐसा नंबर हम यहाँ पे लेंगे, 12 के आगे लिखेंगे। जैसे हमने लिया 12 और 12 के आगे अगर हमने 1 लिया तो 121 से हम डिवाइड करेंगे और हमें मल्टीप्लाई भी 1 से ही करना होगा। मतलब ये वाला नंबर।
और ये वाला नंबर सेम होना चाहिए। तो हमें अब ऐसा नंबर ढूंढना है जिसे यूनिट डिजिट में लगाने से और जिससे मल्टीप्लाई करने पर हमें 889 मिले या जस्ट उससे कम नंबर मिले। तो यहाँ पर हम डिफरेंट नंबर्स फिल करते हैं क्योंकि यहाँ पर यूनिट डिजिट में नाइन है तो हम यहाँ पे थ्री लिख के देखते हैं। 123 टाइम्स थ्री करते हैं तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री hundred and sixty nine. Three hundred and sixty nine बहुत ही छोटा नंबर है 889 की तुलना में। तो हम दूसरा नंबर लेते हैं। दूसरा नंबर है जिसमें हमें यूनिट डिजिट में नाइन मिल सकता है, वो है सेवन। तो सेवन फिल करके देखते हैं, seven times seven, seven times seven हो जाएगा फोर्टी नाइन का नाइन और फोर कैरी ओवर हो जाएगा। सेवन टाइम्स टू फोर्टीन होता है, फोर्टीन प्लस फोर हो जाएगा एटीन, तो एटीन का eight, one carry over, seven times one seven, seven plus one eight, तो एट हंड्रेड एंड एट्टी नाइन हमें मिल गया है सेवन लगाने से। तो यहाँ पर हम सेवन लिखेंगे और यहाँ हमारे क्वोशेंट में भी सेवन लिखेंगे और one hundred and twenty seven times seven हो जाएगा एट हंड्रेड एंड एट्टी नाइन। इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे, यहाँ हमें ज़ीरो मिल जाएगा, मतलब हमारा डिवीज़न कंप्लीट हो गया है। अगर हमारा डिवीज़न कंप्लीट नहीं होता तो हम यहाँ पर फिर से सेवन लिखते और सेवन ऐड करने पर जो नंबर आता उससे नेक्स्ट जो रिमाइंडर है उसे डिवाइड करते। तो यहाँ पर क्योंकि हमें आंसर मिल गया है, हमारा डिवीज़न कंप्लीट हो गया, रिमाइंडर ज़ीरो है, तो हमारा इसका Square root हो जाएगा सिक्सटी सेवन। इसे हम बॉक्स करेंगे। तो इस तरह हम किसी भी नंबर का square root long division method से फाइंड कर सकते हैं। आई होप ये video आपके लिए हेल्पफुल है। अगर video पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.